Hello friends, Renuka home kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे कच्चे Aam ka Murabba या गलका। इसके लिए हमने कच्चे आम लिए हैं जिसे हमने धोकर साफ़ कर लिया है। अब हम इन आमों को अच्छे से छीलेंगे। इसके लिए हम एक छीलने की सहायता लेंगे और इससे हम सभी आमों को बारी बारी से छीलेंगे। इस तरह से हम अपने सभी आम छील लेंगे। हमारे सभी आम छिल गए हैं। अब इन्हें हम काटेंगे। इनके अंदर से हम बीज निकाल देंगे। किसी किसी आम में गुठली भी होगी, जिस इसलिए हम उसके साइड का गूदा निकाल लेंगे और गुठली को ऐसे ही रहने देंगे। इन गुठलियों को हम फेंकेंगे नहीं, इसका भी इस्तेमाल हम इसी मुरब्बे में करेंगे। इन सभी आमों को आप छोटे टुकड़ों में काट लें। अगर आप चाहें तो इन्हें बड़े टुकड़ों में भी काट सकते हैं। अब हमने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है। इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगेगा। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। अब हमारा ऑयल गर्म हो रहा है। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। हमने अपने मसाले निकाल लिए हैं। हम इसमें जीरा, मंगरेल और लाल मिर्च डालेंगे। ये हमने जीरा डाल दिया है। अब हम मंगरेल डाल रहे हैं और लाल मिर्च। मंगरेल को कलौंजी भी कहते हैं। जीरा जब चटकने लगेगा तब हम इसमें अपने कटे हुए आम डालेंगे और इसे फ्राई करेंगे पाँच से सात मिनट। इस पर हम लीड नहीं लगाएँगे, इसे हम ऐसे ही फ्राई करेंगे। जब ये फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये मिक्स हो गया है। अब हम इसमें गुड़ डालेंगे। आप चाहें तो चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हमने जितनी क्वांटिटी में आम लिया है, उतना ही गुड़ डाल रहे हैं। अगर आम ज़्यादा खट्टे हों तो आप गुड़ की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। आम के साथ गुड़ पक जाएगा। अब इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और इसे 25 से 30 मिनट पकाएँगे। इसके बाद हम इसमें भुना हुआ जीरा डालेंगे। हमारा Aam ka Murabba रेडी हो गया है। आप इसे रोटी या चावल के साथ खाइए। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें। हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।